हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सब। Welcome to PhyChem Classes। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, आज का अपना इंटरेस्टिंग टॉपिक है Friction. ये Friction का सेकंड lecture है। पहला lecture मैंने कंप्लीट कर चुका है जिसमें मैंने कवर किया था what is friction, friction कैसे लगता है, static friction, kinetic friction, limiting friction क्या होते हैं, उस पर बेस्ड numerical कराए थे, ढेरों numerical कराए थे, लगभग छः से सात क्वेश्चन कराए थे। आज की वीडियो में आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, वो है Angle of Repose. जैसे बेटा आपके पास कोई वेज है, इस वेज पे कोई मास है, ठीक है। जैसे पहले प्लेन सरफेस होता था, उस पे Friction force कैसे लगता था, कितना लगता था, निकालना आसान था, पहले lecture में कवर किया था। आज हम लोग सीखेंगे कि भाई ये मास कुछ नीचे आ रहा होगा, बोलिए एम जी साइन थीटा की वजह से, अपने फोर्स के कारण, तो इस पर कुछ लग रहा होगा Friction force. वो Friction force कैसे निकालेंगे, कैसे पता करेंगे कि ये भैया स्टैटिक होगा कि काइनेटिक में होगा। तो आज के lecture में इंपॉर्टेंट है यही सब कुछ। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज के lecture को बिना टाइम वेस्ट किए। ये lecture इंपॉर्टेंट है जो बच्चे क्लास 11th में हैं या जेई और NEET की तैयारी कर रहे हैं। तो बेटा ध्यान से lecture को देखिएगा एंड तक। चलिए सबसे पहले मैं क्या करूंगा कि 10 मिनट या 5 मिनट के अंदर ही पूरा रिवाइज करा देता हूं कि Friction क्या होता है, काइनेटिक और स्टैटिक, उस पर एक numerical भी करा दूंगा। तब आपको वेज वाले क्वेश्चन ज़्यादा आसानी से आएंगे ताकि कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। जिन बच्चों को सीधे Angle of Repose वाले टॉपिक ही कवर करने हैं, Friction पे वेज मास वाले, वो वीडियो को 10 सेकंड 10 मिनट स्किप कर लें और आगे numerical लगाएं। चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा। पहले टॉपिक क्या पढ़ना है मुझे, Friction। Friction बेटा पता होगा आपको, अपोजिंग फोर्स होता है। जैसे किसी बॉडी को, जैसे आपने किसी बॉडी पे फोर्स लगाया, जैसे कोई मास है बेटा, आपने इस मास पे क्या लगाया, एक एक्सटर्नल फोर्स लगाया, तो ये नीचे वाला सरफेस, बोलिए इसको अगर हम ऐसे बना लें तो बेटा ये जो नीचे वाला सरफेस है जिस पे ये रखा है मास, ये सरफेस, ये सरफेस नीचे वाला, इस मास पे क्या लगाएगा, एक फ्रिक्शनल फोर्स लगाएगा पीछे की तरफ एफ, समझ गए। बोलिए अगर आप इसको आगे खींचोगे एफ से, एक्सटर्नल फोर्स से, तो ये मास पे एक Friction force लगेगा पीछे की तरफ, ठीक है। ये कौन लगा रहा है बेटा, ये नीचे वाला सरफेस लगा रहा है। इसी तरह ये मास भी, ये मास भी, मास को क्या लगेगा, मास को जब आप खींचोगे एफ एक्सटर्नल फोर्स से, तो मास को क्या लगेगा, जो ये नीचे वाला सरफेस है ये पीछे जा रहा है, ये पीछे जा रहा है, तो फ्रिक्शनल फोर्स आगे लगेगा। क्लियर कि नहीं क्लियर, बोलिए। इसका मतलब क्या है बेटा, इसका मतलब ये है कि फ्रिक्शनल फोर्स अपोज करता है रिलेटिव मोशन को। बोलिए मोशन आपने आगे की तरफ किया, देखिए आपने मास को आगे की तरफ खींचा एक्सटर्नल फोर्स से, एफ से, कैपिटल एफ है बेटा, ठीक है, आपने आगे खींचा तो नीचे वाले सरफेस को क्या लगेगा कि ये मास आगे जा रहा है, तो इस मास के ऊपर फ्रिक्शनल फोर्स पीछे लगेगा, उल्टा, खत्म बात। क्लियर कि नहीं क्लियर, बोलिए। इसी तरह ये मास को क्या लगेगा, मास को आप जब एफ से खींच रहे होगे तो मास को ये लगेगा कि ये सरफेस, सरफेस पीछे जा रहा है, पीछे जा रहा है, रिलेटिव मोशन पीछे कर रहा है, तो इसको अपोज करना है इसे, तो भैया अपोज करने के लिए क्या लगेगा, उल्टा लग जाएगा फ्रिक्शनल फोर्स। क्लियर कि नहीं क्लियर, समझ गए। अब ये दिक्कत क्या है भैया, अपने पास Friction तीन तरह के होते हैं। एक होता है बेटा बोलिए स्टैटिक Friction, बोलिए एक होता है स्टैटिक Friction, बोलिए। इसी तरह बेटा एक होता है काइनेटिक Friction, बोलिए काइनेटिक Friction. इसी तरह बेटा अपने पास एक और Friction होता है, सबसे मेन Friction, बोलिए Friction, वो होता है बोलिए लिमिटिंग Friction, लिमिटिंग Friction, या इसी को कहते हैं मैक्सिमम Friction. बोलिए बेटा, समझ गए, क्लियर। आपको क्या करना होगा, आपको क्या करना होगा, सबसे पहले जानिए स्टैटिक Friction क्या होता है। जैसे आप इस मास को खींच रहे हो, आप बहुत फोर्स लगा रहे हो, उसके बावजूद नहीं खींच पा रहे हो। कई बार ऐसा होता है ना, अलमीरा अलमीरा खींचो घर का, तो कहाँ खींच पाओगे, आपने फोर्स तो लगाया, तो उस पर कौन सा Friction लग रहा होगा उस समय, स्टैटिक Friction, क्योंकि जब आप फोर्स लगा रहे थे वो एक अपोजिंग फोर्स था, फ्रिक्शनल फोर्स, ठीक है, और वो कौन सा था, स्टैटिक। क्यों? क्योंकि भाई उस समय जब आपने खींचा वो स्टेशनरी था, रेस्ट पे था। तो इसका मतलब क्या, स्टैटिक Friction कब लगता है, जब बॉडी रेस्ट पे हो, ठीक, समझ गए। काइनेटिक Friction कब लगता है, जब बॉडी मोशन में हो, समझ गए। बोलिए। अच्छा, इसका क्या लफड़ा है, ये क्या है, लिमिटिंग Friction, मैक्सिमम Friction, ये क्या है, ये कितना Friction लग सकता है, बोलिए। It is a maximum friction, it is the maximum friction by which, ठीक है, by which the body can be opposed. समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? जैसे आपने इसको बहुत तेजी से खींचा, इस मास को बहुत तेजी से खींचा, समझ रहे हो, इस मास पे एक पीछे की तरफ कितना लग सकता है ताकि ये स्टेशनरी रहे, समझ रहे हो, ये मूव ना करे, ये होता है मैक्सिमम Friction. क्लियर, समझ गया कि नहीं समझ गया बेटा? समझ गया। तो हम जब भी क्वेश्चन करेंगे सबसे पहले क्या करेंगे, हम यहाँ पे एफ लिमिटिंग निकालेंगे या एफ मैक्सिमम Friction. कैसे निकालते हैं बेटा, ये होता है, बोलिए, ये होता है म्यू एस एन, बोलिए म्यू एस एन। कैसे निकालेंगे, mu S N. Mu S क्या है, म्यू एस है, बोलिए लिख लीजिए बेटा, coefficient of static friction, coefficient of static friction. Normal reaction force क्या है, नॉर्मल रिएक्शन फोर्स भैया आपको पता होगा, हर बार जरूरी नहीं कि यहाँ देखो इस पे क्या लग रहा होगा, एक ऊपर की तरफ नॉर्मल रिएक्शन फोर्स और नीचे क्या लग रहा होगा, इस पे एमजी लग रहा होगा, तो यहाँ से एन इक्वल टू एमजी होगा। बोलिए भैया वर्टिकली तो कैसा होगा, इक्विलिब्रियम में होगा, तो एन इक्वल टू एमजी। क्या एमजी हमेशा होगा? नहीं, क्या पता एमजी कॉस थीटा हो, एमजी साइन थीटा हो, उसका कंपोनेंट हो, ठीक है। इस केस में तो भैया यही होगा, ठीक है, प्लेन सरफेस है। अच्छा, समझ गए। सबसे पहले हमारा काम क्या है, किसी भी Friction के क्वेश्चन को लगाने के लिए सबसे पहले मैक्सिमम Friction निकालेंगे। अच्छा, ये क्या बताएगा, ये हमको ये बताएगा कि आपका फोर्स, आपके फोर्स को ये Friction जो पीछे लग सकता है कितना मैक्सिमम, वो इसको रोक पाएगा कि नहीं रोक पाएगा, क्योंकि मैक्सिमम Friction निकालने के बाद ही आप बता पाओगे कि बॉडी स्टेशनरी है कि स्टैटिक। अगर बॉडी रुकी हुई होगी, बॉडी रुकी हुई कब होगी, बॉडी रुकी हुई कब होगी बताइए, बॉडी स्टैटिक Friction कब लगेगा, जब बॉडी रेस्ट पे होगी। बॉडी रेस्ट पे कब होगी, जब आपका मैक्सिमम Friction, मैक्सिमम Friction बोलिए, मैक्सिमम Friction, मैक्सिमम Friction की वैल्यू एक्सटर्नल फोर्स, बोलिए एक्सटर्नल फोर्स से ज्यादा हो। इसका मतलब है कि उस केस में कौन सा Friction लगेगा? स्टैटिक Friction. कितना लगेगा static friction? F S, F S कितना लगेगा स्टैटिक Friction? बोलिए बोलिए, एफ एक्सटर्नल के बराबर ही। समझ गए? अगर आपने जो मैक्सिमम Friction निकाला वो उसकी वैल्यू ज्यादा हुई मैग्नीट्यूड में, समझ रहे हो किससे? जो एक्सटर्नल फोर्स से, जिस फोर्स से आप खींच रहे हो उससे ज्यादा हुआ अगर मैक्सिमम Friction, तो उस केस में स्टैटिक Friction लगेगा। कितना होगा static friction? F S, F external. ठीक है, बोलिए क्लियर कि नहीं क्लियर? अच्छा, काइनेटिक Friction कब लगेगा? जब बॉडी मोशन में होगी। मोशन में कब होगी? जो फोर्स आप लगा रहे हो, आपने बहुत तेजी से खींचा, बहुत तेजी से, स्टैटिक Friction मतलब मैक्सिमम Friction से भी ज्यादा खींच लिया, उस केस में रुकेगा नहीं रुकेगा, तो काइनेटिक में आएगा, मोशन में आएगा, उस केस में कौन सा Friction लगेगा? काइनेटिक Friction. समझ गए? तो भैया मैक्सिमम Friction अगर आपका बोलिए कम हुआ एक्सटर्नल फोर्स से, या ये कह लो एक्सटर्नल फोर्स आपका ज्यादा हुआ काइनेटिक Friction से, मैक्सिमम Friction से, उस केस में क्या लगाओगे? एफ के, काइनेटिक Friction. कैसे निकालते हैं बोलिए इसको? म्यू के, म्यू के इंटू एन। काइनेटिक Friction कैसे निकालेंगे? म्यू के, म्यू के क्या है? Coefficient of kinetic friction. N क्या है? वही नॉर्मल रिएक्शन फोर्स किसके बराबर होगा? एमजी के बराबर, या इस केस के लिए। समझ गए कि नहीं समझ गए? बोलिए, समझ गए? क्लियर? ये क्या है? ये कौन सा Friction है? ये मैक्सिमम कितना लगा सकती है, हमेशा यही लगेगा? नहीं बेटा, ये तो सिर्फ चेक करने के लिए है कि बॉडी स्टेशनरी है, तो उस केस में स्टैटिक Friction लगेगा। कैसे निकालेंगे? अगर मैक्स ज्यादा हुआ एक्सटर्नल फोर्स से, तो भैया जो आपका क्या कहते हैं एफ एस मतलब स्टैटिक Friction किसके बराबर होगा? एक्सटर्नल फोर्स के बराबर होगा। मतलब उस समय अगर आपका मैक्सिमम Friction ज्यादा हुआ तो जो आप फोर्स लगा रहे होगे एक्सटर्नली पांच न्यूटन, तो पांच न्यूटन के बराबर हो जाएगा। छह न्यूटन लगा रहे होगे तो छह न्यूटन होगा। कब? जब आपका मैक्सिमम Friction एक्सटर्नल से ज्यादा हो। क्लियर? मैक्सिमम Friction कम है या आप जो फोर्स लगा रहे हो एक्सटर्नल फोर्स वो ज्यादा है मैक्सिमम से, उस केस में भैया बॉडी मूव ही करेगी, मूव करेगी तो काइनेटिक Friction आएगा। काइनेटिक Friction कैसे निकालते हैं? म्यू के दिया होगा बेटा, म्यू के म्यू एस दिया होगा, ठीक है, क्लियर। एन तो निकाल ही लोगे, समझ गया कि नहीं समझ गया? बोलिए, क्लियर कि नहीं क्लियर? बोलिए बोलिए, समझ गए बेटा? अब चलिए एक क्वेश्चन कर लें, क्वेश्चन करें, मिटा रहे हैं। तो चलिए करते हैं क्वेश्चन नंबर वन। इसके बाद आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे रिगार्डिंग Friction, रिवाइज भी करा दिया है। अब इसके बाद जल्दी से मूव करेंगे भैया, ये क्वेश्चन करने के बाद Angle of Repose वाले, वही हम कराने आए हैं, वही आप देखने आए हैं, ठीक है। ये तो रिवीजन हो जाएगा। ध्यान से देखिए बेटा क्या कह रहा है, फाइंड द फ्रिक्शनल फोर्स, ठीक है, Friction force बताओ एंड एक्सेलरेशन ऑफ मास। कोई टेन केजी का मास है, उस पर एक्सटर्नल फोर्स लग रहा है हंड्रेड न्यूटन का, उसका म्यू एस दिया है जीरो पॉइंट सिक्स, म्यू के दिया है जीरो पॉइंट फोर। भैया आपको पता होगा कि आप इसको आगे की तरफ खींचोगे तो इसके ये भाई मोशन में आएगा, आगे की तरफ इसका रिलेटिव मोशन क्या होगा विद रिस्पेक्ट टू सरफेस, आगे की तरफ होगा। तो भाई सरफेस नीचे वाला इसके पीछे की तरफ क्या लगाएगा, एक फ्रिक्शनल फोर्स लगाएगा एफ। अब ये फ्रिक्शनल फोर्स स्टैटिक होगा कि काइनेटिक होगा? भैया मैंने आपको क्या कहा था, सबसे पहले आपको निकालना है मैक्सिमम फ्रिक्शनल।
मैक्सिमम फ्रिक्शनल फोर्स कितना लग सकता है, कितना ये सरफेस नीचे वाला इस मास पे पीछे की तरफ फ्रिक्शनल फोर्स लगा सकता है मैक्सिमम, कैसे निकालेंगे बोलिए? ये होता है म्यू एस एन। अब आपको पता होगा एन की वैल्यू क्या है बेटा, बोलिए। ये नॉर्मल रिएक्शन फोर्स ऊपर लग रहा होगा एन, और नीचे क्या लग रहा होगा एम जी, बोलिए एम जी लग रहा होगा। यहां से नॉर्मल रिएक्शन फोर्स क्या हो जाएगा, एम जी के बराबर आ जाएगा, बोलिए। और मास की वैल्यू है टेन, जी की वैल्यू कितनी होगी टेन, टेन इंटू टेन कितना हो जाएगा बोलिए, हंड्रेड हो जाएगा। यहां से कह दोगे कितना आ गया बोलिए, hundred newton. Normal reaction force कितना आ गया, हंड्रेड न्यूटन। बोलिए नॉर्मल रिएक्शन फोर्स की वैल्यू कितनी आ गई, हंड्रेड न्यूटन। बोलिए बेटा, ठीक है। म्यू एस कितना दिया है बोलिए, जीरो पॉइंट सिक्स। क्या निकाल लो, मैक्सिमम Friction. तो मैक्सिमम Friction के लिए क्या फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला क्या होता है, mu S N. Mu S कितना दिया है, जीरो पॉइंट सिक्स दिया है, इंटू एन, एन कितना है, हंड्रेड है बेटा। ये पॉइंट हटाए कितना हो जाएगा, सिक्सटी न्यूटन। मतलब पीछे की तरफ मैक्सिमम फ्रिक्शनल कितना लग सकता है, मैक्सिमम फ्रिक्शनल फोर्स बोलिए, या वही कह लो लिमिटिंग Friction के पीछे की तरफ कितना लग सकता है बोलिए, मैक्सिमम Friction कहो या भैया लिमिटिंग Friction, समझ रहे हो, पीछे की तरफ कितना लग सकता है, सिक्सटी न्यूटन। अच्छा भैया लग रहा कितना है, कितना लग रहा है, हंड्रेड न्यूटन। मतलब क्या है, मतलब यह है कि भाई बॉडी कैसी होगी, मोशन में होगी। बोलिए यहां पे मैक्सिमम Friction या एक्सटर्नल फ्रिक्शनल फोर्स ज्यादा है किससे, मैक्सिमम Friction से। बोलिए अगर लगाने वाली फोर्स, एक्सटर्नल फोर्स जो आप खींच रहे हो वो ज्यादा है पीछे वाले maximum inter maximum frictional force, बोलिए, क्योंकि भाई यहां पे मैक्सिमम कितना लग सकता है Friction, सिक्सटी, इससे ज्यादा नहीं लग सकता, समझ गए। अच्छा इस केस में क्या कहोगे आप, यहां से ये कहोगे कि भाई बॉडी मोशन में है, मोशन में है मतलब काइनेटिक Friction लग रहा होगा, क्या लग रहा होगा, एफ के। एफ के कैसे निकालेंगे, ये होता है म्यू के एन। बोलिए म्यू के की वैल्यू कितनी है, जीरो पॉइंट फोर, जीरो पॉइंट फोर रख दिए, एन कितना है, हंड्रेड है। ध्यान से बेटा ये पॉइंट हटा, कितना आ जाएगा, फोर्टी न्यूटन। बोलिए काइनेटिक Friction मतलब जब बॉडी मोशन में होगी उस समय एक लगातार कांस्टेंट फोर्स क्या लग रहा होगा पीछे की तरफ, एफ के, कितना, काइनेटिक Friction, बोलिए फोर्टी न्यूटन का पीछे की तरफ लग रहा होगा। क्लियर? बोलिए जैसे ही देखिए बेटा मैक्सिमम कितना लग सकता है, सिक्सटी न्यूटन, और जैसे ही बॉडी मोशन में आ गई फ्रिक्शनल फोर्स सिक्सटी से चेंज हो गया म्यू के में। तो याद रखना बेटा काइनेटिक Friction हमेशा मैक्सिमम Friction से कम ही होगा।
समझ गए लाला कि नहीं? क्लियर कि नहीं क्लियर? बोलिए, समझ गए? क्लियर? अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? बोलिए बोलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है acceleration of mass. Acceleration of mass, भैया मोशन हो रहा है, काइनेटिक Friction लग रहा है, तो भाई यहाँ पे तो एक्सेलरेशन आना ही होगा। समझ गए? बोलिए, तो यहाँ से क्या कहोगे? इस मास को उठा लो, इस मास टेन के जी पे क्या लग रहा है? एक आगे की तरफ हंड्रेड न्यूटन लग रहा है और पीछे की तरफ एक फ्रिक्शनल फोर्स लग रहा है एफ के, कितना? फोर्टी न्यूटन। बोलिए, एक आगे सौ से कोई खींच रहा है और पीछे कोई सौ फोर्टी से खींच रहा है, तो बताइए न्यूटन सेकंड लॉ से क्या कह सकते हो? F net is equal to M A. बोलिए एफ नेट कितना हो जाएगा? फोर्टी, हंड्रेड माइनस फोर्टी। बोलिए हंड्रेड माइनस फोर्टी। बोलिए F net is equal to M A, mass कितना है? टेन है, ए निकालना है, एक्सेलरेशन क्या होगा? ये आ जाएगा कितना? Sixty is equal to ten A. यहां से एक्सेलरेशन की वैल्यू आ जाएगी कितनी? सिक्स मीटर पर सेकंड स्क्वायर बेटा। क्लियर कि नहीं क्लियर? बोलिए, समझ गए? क्लियर? अच्छा, समझ गए। अच्छा, कोई पूछता है यहाँ पे कि भाई स्टैटिक Friction कैसे निकालेंगे, बता चुके हैं, ये क्लियर हो गया। पहले कॉपी कर लीजिए, कॉपी कर लीजिए जल्दी से, ठीक। अब देखिए, अगर मैं यहाँ पे क्वेश्चन देता, पहले कॉपी कर लिए, नेक्स्ट क्वेश्चन का ही पार्ट समझ लो बस, स्टैटिक Friction कैसे कब रोल आएगा उसका। अगर यहाँ पे मेरा एक्सटर्नल फोर्स कितना होता, हंड्रेड की जगह मैं कह देता कितना होता, फिफ्टी होता, कितना होता? फिफ्टी न्यूटन। मतलब मैं जो फोर्स लगा रहा हूं कितना है? फिफ्टी न्यूटन। कितना है? फिफ्टी न्यूटन। मतलब अब इस केस में, इस केस में बोलिए एक्सटर्नल फोर्स क्या होगा? बोलिए बोलिए एक्सटर्नल फोर्स एफ मैक्स से कम होगा, क्योंकि एफ मैक्स कितना लग रहा है, कितना लग सकता है? सिक्सटी न्यूटन, और आप लगा कितना रहे हो? फिफ्टी न्यूटन। इस केस में क्या हो जाएगा? मैक्सिमम Friction ज्यादा हो जाएगा, तो उस केस में बॉडी क्या होगी? स्टेशनरी होगी, रेस्ट पे होगी। उस केस में क्या बोला था मैंने? स्टैटिक Friction लगेगा। कितना लगेगा स्टैटिक Friction? एफ एस कितना लगेगा? जितना तुम अप्लाई कर रहे हो फोर्स, जितना तुम फोर्स अप्लाई कर रहे हो, अप्लाइड फोर्स कितना हो जाएगा? फिफ्टी न्यूटन। क्लियर? समझ गए? अगर यहां पे क्लियर समझ गए, कॉपी कर लीजिए, मिटा दे रहे हैं। अब चलिए करते हैं Angle of Repose वाले क्वेश्चन। हो गया, कॉपी कर लिए। तो बेसिक हमने रिवाइज कर लिया। चलिए समझते हैं कि Angle of Repose क्या होता है। यहाँ से आपके पास बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन बन सकते हैं जेई और NEET के लिए। ध्यान से देखिए बेटा, या बच्चे जो क्लास इलेवेंथ में, पहले समझते हैं कि Angle of Repose होता क्या है। समझिए मेरी बात, Angle of Repose क्या होता है? It is the maximum angle body stay rest. मतलब क्या है? एक ऐसा एंगल जो मैक्सिमम है, मतलब इससे ज्यादा अगर हुआ तो बॉडी मोशन में आ जाएगी। एक ऐसा क्रिटिकल एंगल, मैक्सिमम एंगल कि उस पॉइंट पे बॉडी हमारी रेस्ट पे रहे, उसको क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं Angle of Repose. समझे कि नहीं समझे? एक और तरीका है समझने का, दूसरी डेफिनेशन समझ लो। Angle at which block is about to slide, मतलब एक ऐसा एंगल कि अगर उससे ज्यादा सा भी, हल्का सा भी एंगल बढ़ गया समझ रहे हो? अगर तुम्हारा इंक्लिनेशन एंगल वेज का टेढ़ा वाला वो बढ़ गया तो उस केस में तुम्हारा क्या हो जाएगा, body is just about to slide. पहला ये समझते हैं कि Angle of Repose निकालते कैसे हैं। समझिए बेटा, Angle of Repose निकालने का तरीका होता है tan Q R is equal to mu S. समझ गए? बोलिए, निकालने का तरीका सीख गए। Tan Q R is equal to mu S. Mu S क्या है? बोलिए, कोफिशिएंट ऑफ स्टैटिक Friction. क्या अगर क्वेश्चन में क्या पता आपको भैया सिर्फ म्यू दिया है, बोलिए बोलिए, अगर आपको दिया है कोफिशिएंट ऑफ Friction, उस केस में आप भैया म्यू, म्यू ही आपका क्या होगा, म्यू एस होगा। समझ गए कि नहीं समझ गए? म्यू के म्यू एस सब एक जैसे होंगे। क्लियर कि नहीं क्लियर? अगर अलग अलग दिया है, म्यू के दिया है, म्यू एस दिया है, तो भैया टैन क्यू आर यहां से हम क्या निकाल सकते हैं, Angle of Repose निकाल सकते हैं यूजिंग दिस फॉर्मूला। समझ गए? अच्छा, अब यहाँ पे तीन केसेस बनते हैं क्वेश्चन आने के, सिर्फ तीन ही बनेंगे, तीन से ज्यादा एक नहीं बनेगा। समझ गए? तो ध्यान से देखिए बेटा, अगर मैं कहूं मेरे पास कोई ये वेज है, मेरे पास ये कोई मेरा वेज है बेटा, और इस वेज का मेरा एंगल ऑफ इंक्लिनेशन मेरा थीटा है, थीटा दिया है, बोलिए, और इसके ऊपर कोई मास है, ठीक। अब ये मास स्लाइड करेगा कि नहीं करेगा? अगर स्लाइड करेगा तो उसके पीछे फ्रिक्शनल फोर्स कितना लगेगा, या स्टैटिक होगा, स्टेशनरी होगा, तो उस समय भैया स्टैटिक Friction कितना होगा या मैक्सिमम Friction कितना लग रहा होगा, कैसे निकालोगे? तो आइए समझते हैं बेटा। ये थीटा क्या है? ये angle of inclination of wedge है। ये क्यू आर अलग है, ये क्या है? ये है हमारा Angle of Repose. कैसे निकालते हैं भैया? Tan Q R is equal to mu S. समझ गए? यहां पे तीन केस बनते हैं। अगर आपका थीटा बड़ा, सॉरी छोटा हुआ क्यू आर से, मतलब कि Angle of Repose बड़ा हुआ थीटा से, मतलब इससे बड़ा हुआ, एंगल ऑफ इंक्लिनेशन से अगर आपका Angle of Repose बड़ा हुआ, उस केस में इसका मतलब क्या है? बॉडी रेस्ट पे होगी। पहले पकड़िए मेरी बात, बॉडी रेस्ट पे होगी मतलब बोलिए दैट इज नो स्लाइडिंग, यहां पे स्लाइडिंग नहीं होगी, मतलब ये मास स्लाइड नहीं कर रहा होगा, समझ गए, रेस्ट पे होगा, रुका हुआ होगा। उस समय खुद सोचो यार, रेस्ट पे होगा, उस समय कौन सा Friction लगेगा, उस समय कौन सा Friction लगेगा इस वाले केस में? बोलिए स्टैटिक Friction लगेगा। एफ एस, एफ एस क्या होता हमारा? स्टैटिक Friction. कितना होगा? यही जितना एक्सटर्नल फोर्स लगा रहे होगे या फोर्स अप्लाइड, वही जो आप कहते हो भैया, समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? अच्छा अच्छा, सेकंड केस देखिए बेटा, अगर आपका बोलिए एंगल बड़ा हुआ, एंगल ऑफ इंक्लिनेशन बड़ा हुआ Angle of Repose से, या ये कह लो Angle of Repose छोटा हुआ किससे? एंगल ऑफ इंक्लिनेशन से, इस एंगल से। खुद सोचो ये एंगल बड़ा है, एकदम तिरछा हुआ है, उठा हुआ है, उस केस में सर से बाहर आ जाएगा, स्लाइड कर जाएगा। समझ गए कि नहीं समझ गए? अच्छा, मास क्या कर जाएगा? स्लाइड कर जाएगा। क्यों? क्योंकि भाई थीटा बड़ा है, थीटा बड़ा है मतलब एंगल ऑफ इंक्लिनेशन बड़ा है Angle of Repose से, ऐसे मास रखा सर से नीचे खिसक जाएगा, स्लाइड कर जाएगा, मतलब इस केस में बॉडी क्या होगी? मोशन में होगी।
अब भैया मोशन में होगी तो वही मतलब कहते हैं क्या उसको स्लाइड कर रही होगी, बोलिए स्लाइडिंग स्टार्ट हो चुकी होगी, बोलिए स्लाइडिंग हो रही होगी, ठीक है, स्लाइडिंग स्टार्ट हो चुकी होगी, स्लाइडिंग स्टार्ट हो चुकी होगी, बॉडी मोशन में है, इसका मतलब क्या है बोलिए, मोशन में तो क्या लगेगा, काइनेटिक Friction एफ के। कैसे निकालेंगे एफ के, बोल चुके हैं, बता चुके हैं कैसे, म्यू के इंटू एन, एन क्या है, नॉर्मल रिएक्शन फोर्स, समझ गया, बोलिए बेटा। अब थर्ड केस देखिए अपना लास्ट वाला, यहां पे अगर आपका एंगल ऑफ इंक्लिनेशन वेज का ये थीटा बराबर हुआ इस Angle of Repose से क्यू आर से, अगर ये बराबर हुआ, बोलिए इस केस में क्या हो जाएगा, यहां से आप क्या होगे, बॉडी स्लाइड करने ही वाली है, body is just about to slide, समझ रहे हो, जस्ट अबाउट टू स्लाइड, समझ गए, बोलिए बॉडी ना ही मोशन में है, अभी रुकी हुई है, बस होने ही वाली है स्लाइड, मतलब हल्का सा भी अगर एंगल ये थीटा बढ़ गया ना, हल्का सा भी ये थीटा बढ़ गया, उस केस में क्या हो जाएगा, ये थीटा बढ़ जाएगा तो इसका मतलब ये वाला केस आ जाएगा, बॉडी स्लाइड कर जाएगी। मगर अभी इस केस में दोनों एकदम बराबर हैं, हल्का सा हल्का सा भी ये थीटा बढ़ा, इस केस में ये एंगल ऑफ इंक्लिनेशन बढ़ जाएगा, ये मास सर से फिर नीचे आ जाएगा, समझ रहे हो, मतलब एक ऐसी पोजीशन, एक ऐसा पॉइंट जहां पे क्यू आर और क्यू बराबर होंगे, बॉडी स्लाइड होने ही वाली है, समझ रहे हो, हुई नहीं है अभी। इस केस में भाई क्या होगा, मैक्सिमम Friction लग रहा होगा, सोचो खुद ना, अरे भाई थीटा देखो धीरे धीरे बढ़ रहा है, बढ़ा रहे हो बढ़ा रहे हो, अभी मास नहीं गिरा, बढ़ा नहीं, बोलो थीटा धीरे धीरे बढ़ा, मास अभी भी नहीं स्लाइड हुआ, और बढ़ाए अभी भी नहीं हुआ, जैसे आपने क्यू आर और क्यू बराबर हो गए, उस केस में मैक्सिमम Friction लग रहा होगा पीछे की तरफ, समझ रहे हो, कब, जब ये क्यू आर बराबर क्यू होगा, इसका मतलब मैक्सिमम Friction, या वही कह लो बेटा लिमिटिंग Friction जो जानते हो आप लोग, म्यू एस एन, ठीक है, मैक्सिमम Friction या वही कहते हैं जिसको लिमिटिंग Friction, एफ लिमिटिंग, समझ गए। अच्छा चलिए अब लगाते हैं numerical इस पे बेस्ड क्वेश्चंस, चलिए मिटा दें, क्लियर। तो चलिए करते हैं क्वेश्चन नंबर टू। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है तो वीडियो को पॉज करिए, खुद से ट्राई करिए। जितना कॉन्सेप्ट बताया था Angle of Repose वाला लगाइए और क्वेश्चन को धो दीजिए एकदम दबा के, हो गया। चलिए क्या कह रहा है, मास रेस्ट पे होगा, फाइंड करो मास रेस्ट पे है कि मोशन पे है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है फ्रिक्शनल फोर्स कितना होगा, और भैया थर्ड है एक्सेलरेशन कितना होगा इस मास एम का। अच्छा यहाँ पे आपको वेज दिया है, उसी पे रखा है, पता है कि भाई अगर ये रेस्ट पे होगा तो रुका रहेगा, मोशन में होगा तो स्लाइड करेगा, क्लियर। यहाँ पे एंगल ऑफ वेज दिया है, थीटा दिया है कितना बेटा 53 डिग्री, बोलिए एंगल ऑफ इंक्लिनेशन कह लो या वेज का एंगल कितना दिया है 53 डिग्री दिया है, ठीक है। ये Angle of Repose नहीं है, क्लियर, ये थीटा दिया है एंगल का, उसका वेज का। यहाँ पे आपको म्यू दिया है 0.75, क्लियर।
0.75 आपको यहाँ पे बोलिए कोफिशिएंट ऑफ Friction दिया है। क्लियर। अब यहाँ से आपको क्या करना पड़ेगा बेटा, क्यू आर की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, तभी तो आप बताओगे कि अगर भैया क्यू आर बड़ा हुआ तो उस केस में काइनेटिक होगा, मतलब मोशन में होगा। क्यू आर छोटा हुआ, सॉरी क्यू आर छोटा होगा अगर थीटा से, तो उस केस में क्या होगा, काइनेटिक होगा। तो पहले क्यू आर को तो निकालना पड़ेगा ना, तो क्यू आर कैसे निकालोगे पहले ये बताओ। बोलिए कैसे निकालते हैं क्यू आर को? टेन क्यू आर वाला रिलेशन लगा दीजिए, tan Q R is equal to mu S. बोलिए बेटा, ये आपने पढ़ा था म्यू एस के बराबर होता है टेन क्यू आर। तो यहाँ से क्या कह सकते हो भाई, म्यू एस तो दिया नहीं है, म्यू दिया है, तो भैया डरने की बात नहीं, जब क्वेश्चन में मेंशन नहीं है कि ये कौन सा कोफिशिएंट है Friction का, स्टैटिक की काइनेटिक, तो आप डरना मत। यहाँ पे समझ जाना म्यू एस ही हमारा क्या है, म्यू के है, और वही हमारा म्यू है जो क्वेश्चन में दिया है जीरो पॉइंट, बोलिए जीरो पॉइंट कितना, सेवन फाइव। डरने की बात नहीं है। ये कब मानेंगे, हमेशा नहीं, जब क्वेश्चन में मेंशन ही नहीं है कि ये कौन सा म्यू है, डरने की बात नहीं है, समझ गया। तो यहां से हम कह सकते हैं भैया म्यू कितना है, मतलब वही म्यू, म्यू एस छोड़िए, जीरो पॉइंट सेवन फाइव, बोलिए जीरो पॉइंट सेवन फाइव रख दिए, ये पॉइंट हटेगा, नीचे हंड्रेड आएगा बेटा, इसको फ्रैक्शन में सॉल्व करोगे कितना आएगा, थ्री बाय फोर आएगा, मतलब ये कितना हो जाएगा टेन क्यू आर। यहां से क्यू आर की वैल्यू निकालना होगा तो क्या करोगे, बोलिए टेन की क्या वैल्यू रखें, टेन थीटा की क्या वैल्यू रखें, मतलब इस क्यू आर की क्या वैल्यू रखें कि ये थ्री बाय फोर आ जाए। किस एंगल पे टेन के थ्री बाय फोर फ्रैक्शन मिलता है। अब आपको पता होगा कि नहीं होगा पता नहीं, थर्टी सेवन डिग्री पे, तो इसका मतलब क्या है, क्यू आर की वैल्यू कितनी है, बोलिए क्यू आर की वैल्यू कितनी है, थर्टी सेवन डिग्री। बोलिए क्यू आर कितना है, थर्टी सेवन डिग्री। कहोगे ये कहाँ से भैया नया अनोखा आ गया, हमने थीटा सुना था थर्टी डिग्री, टेन थर्टी, टेन सिक्सटी, ये कहाँ से आया? तो डरने की बात नहीं भैया, पढ़े नहीं हो, बेसिक मैथ कमजोर है, और क्या, सही बात है, क्लियर। तो नहीं है, कमजोर है तो कोई दिक्कत नहीं, मेरी Previous lecture देखिए ट्रिग्नोमेट्री वाली, वहां बताया है अगर आपके पास कोई एंगल है थर्टी सेवन डिग्री तो उस केस के लिए क्या करोगे, यहाँ देखो इसके सामने थ्री लिखा है, थ्री के सामने थ्री लिख दो, यहाँ फोर हो जाएगा, यहाँ फाइव हो जाएगा, क्लियर। अब आपसे कोई पूछे tan theta, tan thirty seven, बोलिए टेन थर्टी सेवन कैसे निकालोगे, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो थ्री बाय फोर, बोलिए थ्री बाय फोर, तो इसका मतलब क्या है, थर्टी सेवन डिग्री पे एंगल है आपका। बोलिए Angle of Repose कितना है, थर्टी सेवन डिग्री। बोलिए बेटा, तो यहां से आप देख पा रहे हो क्या, इसको मिटा दें। अब आपने यहां से देखा क्या कि जो आपका क्यू आर है वो छोटा है थीटा से, क्योंकि भाई थीटा कितना है फिफ्टी डिग्री है, फिफ्टी थ्री डिग्री, और क्यू आर कितना है thirty seven degree, angle of repose कितना है थर्टी सेवन निकाला आपने, तो भाई ये छोटा है और छोटा होगा क्यू आर तो क्या होगा, बोलिए काइनेटिक Friction होगा, बोलिए काइनेटिक Friction होगा, मतलब मोशन में होगी बॉडी, किसमें होगी, बॉडी मोशन में होगी, और उस समय जो Friction लग रहा होगा काइनेटिक Friction लग रहा होगा, कितना लग रहा होगा काइनेटिक Friction, बोलिए काइनेटिक Friction मतलब एफ के लग रहा होगा। एफ के कैसे निकालते हैं बोलिए जल्दी बेटा, एफ के कैसे निकालते हैं? एफ के होता है म्यू के एन, बोलिए म्यू के एन। अब एन क्या होता है? आपने पढ़ा था N equal to, N equal to M G, बोलिए, जो कि बात गलत हो जाएगी। वो तो तब था जब मास ऐसे रखा रहता था सरफेस पे, इस पे नॉर्मल रिएक्शन फोर्स, नीचे एम जी लगता था, बोलिए इस केस में था, समझ गए। अब इसके बाद ऐसे वाला केस तो नहीं है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे एम जी का कंपोनेंट लेना पड़ेगा। ध्यान से बेटा समझिएगा, एन इक्वल टू एम जी मत कर देना यहाँ पे, सबसे बड़ी मूर्खता जो सबसे बड़े बच्चे बच्चे करते हैं बड़े बड़े, ठीक है। अब आपको पता होना चाहिए ये एम जी पे क्या लग रहा होगा, ग्रेविटेशनल फोर्स एम जी, बोलिए समझ गए, क्लियर कि नहीं क्लियर? अच्छा, आप इस एम जी को रिजॉल्व कर लो एक इस तरफ, आप इस तरफ करते तो क्या मिलता था, एम जी साइन थीटा, समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं, एम जी साइन थीटा। ये एंगल कितना होगा बोलिए बेटा, ये कैसे निकाल सकते हो, ये 37 होगा, अरे भाई ये कितना हो जाएगा 90 डिग्री, ये पूरा ला, अरे इसको एक्सटेंड करोगे तो क्या मिलेगा, 90 मिलेगा, 90 प्लस 53 ये कितना आ जाएगा 37, और 37 में से फिर से 90 माइनस करोगे पूरा 90 होगा ना, तो ये कितना आ जाएगा, ये मतलब कितना होता है, ये थीटा ही होता है 53 डिग्री। समझ लो, सिंपल सी बात है, ये जो एंगल होगा ये, ये हमेशा यहाँ पे जो थीटा दिया होगा वही होगा। क्लियर, 53 है तो ये भी 53। अब क्या करोगे, ये एम जी कॉस थीटा, बोलिए ये हो जाएगा आपका ये वाला component M G cos theta. Cos theta मतलब भैया थीटा कितना है यहाँ पे, जल्दी बताओ, ये कंपोनेंट क्या हो जाएगा M G cos theta, theta कितना है 53, तो कॉस 53, ठीक है, कुछ दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, कॉस 53, एम जी कॉस 53, ठीक है, ये हो गया एम जी कॉस 53, और इस पे एक आगे की तरफ फोर्स लग रहा होगा, बोलिए एम जी, एम जी साइन 53, बोलिए बेटा समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं, साइन 53, बोलिए। अब ये मास किस फोर्स से नीचे आ रहा है, हमेशा हम लोग फोर्स लगाते थे एक्सटर्नल फोर्स, ये अपने मास के ग्रेविटेशनल फोर्स के कंपोनेंट के वजह से नीचे स्लाइड कर रहा है, एम जी साइन 53। कोई पूछे ये किस फोर्स की वजह से नीचे स्लाइड कर रहा है, एम जी साइन 53। क्लियर कि नहीं क्लियर, बोलिए, समझ गए। तो यहाँ पे अब बताइए समझ गए कि नहीं समझ गया। फिर एक और फोर्स होगा, इसके ऊपर क्या लग रहा होगा, एन लग रहा होगा, नॉर्मल रिएक्शन फोर्स। इस बार यहाँ पे एन किसके बराबर है, एम जी के बराबर नहीं है, एन है देखो किसके बराबर है, इसके सीधे देखो एम जी कॉस 53, एम जी कॉस 53 बेटा, क्लियर। इसका मतलब ये है कि एन किसके बराबर है यहाँ पे, बोलिए एम जी कॉस 53 बेटा, बोलिए। तो एन की वैल्यू क्या रख दोगे यहाँ पे, म्यू के कितना होगा, म्यू के भैया वही म्यू एस वही म्यू, कितना 0.75, 0.75 इंटू एन, एन कितना है भैया एम जी कॉस 53, क्लियर।
बोलिए। अब यहाँ पे कोई एग्जैक्ट वैल्यू तो आनी नहीं होगी, मास दिया नहीं है, हमने तो रिलेशन बना रहे हैं, समझ रहे हो। मास दिया हो तो कुछ भी पाँच के जी दस के जी रख देते, एम जी भी पता है, कॉस 53 की वैल्यू निकाल लेते हैं, समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो, वही एंगल से निकालेंगे कॉस 53। बोलिए समझ गए, ये आ गया आपका पहला। बोलिए दूसरा आंसर, पहले तो पता चल गया पहला आंसर क्या था, बॉडी मोशन में है, मोशन में तो काइनेटिक Friction, काइनेटिक Friction कितना लग रहा है, इतना लग रहा है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भाई मास का एक्सेलरेशन क्या होगा, कैसे निकालोगे। अब देखिए ध्यान से, ये कोई मास है आपका एम, इस पे नीचे एक्सटर्नल फोर्स की तरह कौन एक्ट कर रहा है, एक्सटर्नल फोर्स है नहीं, अपने मास के वेट के कारण mg का कंपोनेंट जो mg sin 53 है उसकी वजह से ये स्लाइड कर रहा है। क्लियर कि नहीं क्लियर? कौन सा फोर्स है, mg, mg sin 53, और एक पीछे की तरफ क्या लग रहा होगा बोलिए। अब ये देखिए फ्रिक्शनल फोर्स लग रहा है, पीछे क्या लग रहा होगा इसके, फ्रिक्शनल फोर्स लग रहा होगा, वो भी कौन सा, एफ के, काइनेटिक Friction. समझ रहे हो, ये बॉडी स्लाइड करती आ रही होगी, आती आ रही होगी, मोशन में है, मोशन में है तो उसके पीछे क्या लग रहा होगा, फ्रिक्शनल फोर्स। क्लियर कि नहीं क्लियर बोलिए, समझ गए। यहां पे क्या लग रहा है, इसके पीछे एफ के लग रहा है, फ्रिक्शनल फोर्स। बोलिए अब फ्रिक्शनल फोर्स कितना लग रहा है बेटा, इतना लग रहा है। बोलिए अब मैंने ये वैल्यू नहीं निकाली यार, ठीक है, यहां से आपको एक्सेलरेशन पूछ रहा है, सीधी सी बात है भाई, मोशन में है, काइनेटिक मोशन है, समझ गए, तो बॉडी स्लाइड ही कर रही होगी, एक्सेलरेशन लग रहा होगा इस तरफ, बॉडी ऐसे आ रही होगी। क्लियर? आई ये तो हो नहीं सकता कि भैया एफ के इतना बड़ा हो फिर काइनेटिक Friction कि पीछे खींचते ले जाए, मतलब ये ऐसे ना है, ये ऐसे हो जाए, ऐसे हो सकता है कभी भैया, समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? क्लियर? तो यहां से क्या कहोगे, F net is equal to M A, F net is equal to M A, Newton second law लगा दो, एक्सेलरेशन निकालने जा रहे हैं, ठीक है, तो एफ नेट क्या होगा, एम जी साइन 53, बड़ा ही होगा तभी एक्सेलरेशन ऐसे आ रहा है। बोलिए एम जी साइन 53, बोलिए माइनस माइनस क्या हो जाएगा, एफ के, क्योंकि एक्सेलरेशन इस तरफ है, एक्सेलरेशन के तरफ जो भी फोर्स होती है उसको पॉजिटिव लेते हैं, एम जी साइन 53 कैसा लिया, पॉजिटिव लिया, एफ के अपोजिट लग रही है एक्सेलरेशन के, देखिए एक्सेलरेशन इधर एफ के उधर, तो यहाँ पे एफ के क्या हो जाएगा, नेगेटिव में हो जाएगा। बोलिए F net is equal to M A, बेटा थोड़ा सा साइड में लिख देते हैं, ठीक है, ये हो गया एम जी साइन 53, क्लियर। और यहाँ पे एफ नेट हो गया ये बेटा, एफ नेट किसके बराबर करना है, एम ए के बराबर करना है, खत्म बात। यहां से क्या कहोगे बोलिए, अब यहाँ पे भैया एफ के की वैल्यू रख दो, रख दो भैया, बहुत जगह नहीं बची, M G sine 53 minus F K, F K कितना है बोलिए, 0.75 M G cos 53, M G cos 53, बोलिए is equal to M A. यहां से मास कट जाएगा सब में, सिर्फ क्या बचेगा, एक्सेलेरेशन बचेगा इस मास का, वो निकाल लोगे।
बोलिए भैया थक गए, क्लियर कि नहीं क्लियर, समझ गए? ये था काइनेटिक Friction. अगर यहाँ पे क्यू आर और थीटा बड़ा होता उस केस में क्या लग रहा होता, maximum kinetic friction, sorry maximum friction, समझ रहे हो, मैक्सिमम Friction. तो बस वहां पे म्यू एस एन लगा देते, काइनेटिक की जगह भाई म्यू के एन ना लिख के म्यू एस एन लगा देते। कब, जब थीटा, ये थीटा वेज वाला, वेज का एंगल बराबर होता Angle of Repose से, ठीक है। मगर इस केस में तो ऐसा है ही नहीं, Angle of Repose छोटा है भैया थीटा से, थीटा इतना बड़ा है 53 डिग्री, ऐसे खींचता चला जाएगा। क्लियर कि नहीं क्लियर? बोलिए, मिटा दें, समझ गए? बोलिए मिटा दें, कॉपी करिए पहले तो, हो गया। तो चलिए करते हैं क्वेश्चन नंबर 3। ये क्वेश्चन बेटा जेई और NEET वाले बंदों के लिए इंपॉर्टेंट है, या क्लास 11th में भी है, ट्राई जरूर करें, अच्छा लेवल का क्वेश्चन है। देखिए क्या कह रहा है, सेम क्वेश्चन बार बार है। Friction force निकालो, एक्सेलेरेशन निकालो इस मास का, 2 केजी का कोई मास है, इस बार इस मास को फ्रीली फॉल नहीं कर रहा है, फ्रीली स्लाइड नहीं कर रहा है अपने मास के कारण, कुछ एक्सटर्नल फोर्स भी लग रहा है, कितना, 2 न्यूटन। अब पता नहीं ये जो 2 न्यूटन का फोर्स लग रहा है कि ये नीचे आएगा कि नहीं आएगा, या ये इसको ऊपर ले जाएगा, ये भैया पता नहीं। तो आइए करते हैं सॉल्व, फ्रिक्शनल फोर्स निकालते हैं। चलिए क्या करेंगे, सबसे पहले अब आपको पता होगा इस पे ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा होगा कितना बेटा, 2g, भाई mg होता है ना, वही mg कह लो या 2g कह लो, मास 2 है ना, तुम m रख दिए 2, ठीक है। अब आपको पता होगा इस साइड क्या हो जाएगा, ये आपका ग्रेविटेशनल फोर्स 2g, ये हो जाएगा आपको 2g साइन थीटा। बोलिए जैसे आपने देखा था ना mg साइन थीटा, अब मैं बार बार तोड़ूंगा नहीं आपके सामने, सीधे लिख देता हूं 2g साइन थीटा। बोलिए क्लियर? अच्छा, और ये हो जाएगा आपका, बोलिए 2g cos theta, cos theta, theta बेटा है कितना, 37 रख दो सीधे एक बार में, ठीक है, 37, ठीक, क्लियर। अच्छा, क्योंकि आपको पता है यार ये एंगल भी 37 होगा, ये वाला हो गया 2g कॉस 37, ये हो गया mg साइन 37, खत्म बात, क्लियर। अच्छा, अब यहाँ पे क्या करोगे भाई, इसकी वैल्यू निकालो। इस तरफ जो फोर्स इसको नीचे लाना चाहते ही है अपने वेट के कारण, बोलिए इस 2g का जो कंपोनेंट है 2g साइन 37, इसकी वैल्यू क्या होगी भाई, 2 रखो, g कितना है 10 है, इंटू साइन 37, साइन 37 की वैल्यू कितनी होती है बोलिए, 3/4 होती है। यहां से कितना आ जाएगा, इसको सॉल्व करोगे ये हो जाएगा 2 6 12, कितना आ जाएगा बोलिए, इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी 12 न्यूटन। बोलिए समझ गया बेटा कि नहीं आ गया, बोलिए यहां लिख दें कितना आ जाएगा 12 न्यूटन, समझ गए। इसका मतलब ये है कि भाई इस मास पे जो दो फोर्सेस लग रही हैं, बोलिए 2 केजी का जो मास है इस पे दो तरह की फोर्स लग रही है, एक तो पीछे की तरफ कितना एक्सटर्नल फोर्स कितना लग रहा है बोलिए 2 न्यूटन लग रहा है बोलिए, और 2 न्यूटन लग रहा है, और इस साइड कितना लग रहा है 12 न्यूटन, कितना लग रहा है 12 न्यूटन।
अब बताइए कि भाई 12 न्यूटन ऐसे आ रही है तो ये नीचे आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? नेट फोर्स से। बोलो किस फोर्स से ये नीचे आएगा? भाई नेट फोर्स निकाल लो, 12 माइनस टू कितना हो जाएगा? इसका मतलब ये है 12 माइनस टू, बोलिए 12 माइनस टू टेन हो जाएगा। 10 न्यूटन के फोर्स से ये नीचे आ रहा होगा। बोलिए अरे भाई इधर वाले फोर्स की वैल्यू कितनी है? 12 न्यूटन, पीछे वाला जो एक्सटर्नल फोर्स कोई बंदा पुल कर रहा होगा 2 न्यूटन से, तो उसके पुल करने से रुकेगा ही नहीं, मास इतना ज़्यादा है, बोलिए उसका कंपोनेंट इतना ज़्यादा है, क्योंकि ये 12 आया तो इसका मतलब क्या है, ये किस नेट फोर्स से नीचे आ रहा होगा? 10 से, 12 माइनस टू, समझ गया। अब भाई ये नीचे आ रहा होगा, ये नीचे आ रहा होगा तो ये वाला सरफेस वेज का क्या लगाएगा, इसके पीछे एक फ्रिक्शनल फोर्स लगाएगा। समझ गए कि नहीं समझ गए? बोलिए। अब पता नहीं ये Friction फोर्स इसको रोक पाएगा कि नहीं रोक पाएगा, समझ रहे हो? कौन सा फोर्स लग रहा होगा, स्टैटिक Friction की काइनेटिक Friction, कैसे निकालेंगे भैया? यहाँ पे देखिए म्यू एस दिया है, तो स्टैटिक Friction कैसे निकालते हैं, बोलिए कैसे निकालेंगे भैया? यहाँ पे हमको सबसे पहले चेक करना पड़ेगा कि मैक्सिमम Friction कितना लग रहा है, मतलब लिमिटिंग Friction. बताइए मैक्सिमम Friction कैसे, कैसे निकालते हैं? ये होता है म्यू एस इंटू एन। बेटा जल्दी बताइए म्यू एस कितना है? 0.4 है। म्यू एस कितना है? 0.4 है। एन क्या है? एन की वैल्यू है यहाँ पे किसके बराबर होगा भाई? ये एन ऐसे होगा, नॉर्मल रिएक्शन फोर्स ऊपर की तरफ, बोलिए ये नॉर्मल रिएक्शन फोर्स किसके बराबर होगा? टू जी कॉस थर्टी सेवन। देखिए बैलेंस कर रहा है इसको, तो एन क्या हो जाएगा? Two G cos thirty seven. Clear? यहां से zero point four into two into G, G कितना रखेंगे? 10 रखेंगे। कॉस थर्टी सेवन बेटा होता है फोर बाई फाइव, बोलिए फोर बाई फाइव। यहां से आपकी वैल्यू आ जाएगी, बोलिए ये हो गया टू, सिक्स पॉइंट फोर आ जाएगा। कितना आ जाएगा बोलिए? 6.4 न्यूटन का फ्रिक्शनल फोर्स मैक्सिमम लग सकता है, ठीक, लिमिटिंग Friction कह लो या तो इतना मैक्सिमम फ्रिक्शनल फोर्स लग सकता है भाई। मगर जो आपका इस बार अप्लाइड फोर्स है, मतलब वही एक्सटर्नल फोर्स, ये मत कह देना कि भैया 12 है, वो तो आप भूल जाओ उसको। आप ये देखो कि ये मास है, अब इस पे नेट फोर्स कितना लग रहा था? 10 न्यूटन। भाई ये नीचे आ रहा था 10 न्यूटन के फोर्स से, तो सरफेस के जो भाई नीचे वेज वाला सरफेस होगा उसके पीछे क्या लगाएगा? फ्रिक्शनल फोर्स। ये फ्रिक्शनल फोर्स भैया कैसे निकालेंगे, स्टैटिक होगा कि काइनेटिक? तो उसके लिए मैक्सिमम Friction निकाला, कितना लग सकता है मैक्सिमम Friction? 6.4 न्यूटन। तो भाई इतना लग सकता है, भैया ये रोक पाएगा इसको? ये वाला Friction अगर इसकी वैल्यू कितनी है मैक्सिमम लग सकता है, बोलिए 6.4 न्यूटन का भाई, मगर जो फोर्स खींचने वाला है नीचे की तरफ स्लाइड कराने के लिए 10 न्यूटन है। बोलिए यहाँ पे आपका जो अप्लाइड फोर्स है, बोलिए अप्लाइड फोर्स है अप्लाइड फोर्स बताया था ना, वही एक्सटर्नल फोर्स आपका बड़ा है किससे, मैक्सिमम Friction से। उस केस में क्या होगा, मोशन होगा, और मोशन होगा तो बेटा काइनेटिक Friction लगेगा। तो एफ के कितना हो जाएगा यहाँ से, F K equals to mu K, बोलिए क्या हो जाएगा, म्यू के एन हो जाएगा। म्यू के की वैल्यू दी है 0.3 बेटा, कितनी दी है, 0.3 दी है, इंटू एन, एन क्या है बोलिए, एन यहाँ पे वही है two G cos thirty seven, two G cos thirty seven, two into G, G कितना होगा बेटा बोलिए, 10 रख लीजिए, इंटू कॉस रख दें क्या पहले, चलिए एन की वैल्यू रख दो, अच्छा नोट्स अच्छे बन जाएंगे आपके। टू जी कॉस थर्टी सेवन, यहाँ से zero point three into two into ten, अरे यार आज बहुत कैलकुलेशन हो रही है गलती, टू इंटू टेन हो गया, यहाँ पे कॉस थर्टी सेवन कितना होता है बताइए, अभी रखा था ना फोर बाई फाइव बेटा, समझ गया। यहां से कितना आ जाएगा आपका काइनेटिक Friction, टू ज़ा ये हो गया, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, अच्छा सिक्सटीन हो गया, sixteen two three four point eight, कितना हो जाएगा four point eight newton kinetic friction लग रहा होगा, समझ गए, मतलब काइनेटिक Friction कितना लग रहा होगा फोर पॉइंट एट, यही आपका काइनेटिक Friction होगा। अच्छा पहला आंसर हो गया आपका कि भाई बॉडी मोशन में होगी पहली बात, और साथ ही साथ काइनेटिक Friction कितना लग रहा होगा फोर पॉइंट एट। बोलिए बेटा क्लियर कि नहीं क्लियर, समझ गए, मिटा दें ये, मिटा दें आपको। चलिए अब देखिए जरा, यहां पे आपसे पूछ रहा है एक्सेलेरेशन क्या होगा। भाई एक्सेलेरेशन क्या मतलब वो कह लो कि नेट एक्सेलेरेशन कितना होगा, समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो। अच्छा ये मास था, बोलिए अब आपको पता है, यहीं दिखा देते हैं। देखिए टेन न्यूटन का फोर्स इधर लग रहा है, ठीक है, अब पता है भाई टेन न्यूटन का फोर्स इधर है तो ज़्यादा एक्सेलेरेशन किधर होगा, इधर ही होगा, बेसिक सी बात है यार, इसमें क्या है, ठीक। अब यहाँ से क्या कहोगे, आपने Newton Second Law से क्या पढ़ा था, एफ नेट इज इक्वल्स टू, बोलिए F net, net force is equals to M A, बोलिए बेटा नेट फोर्स, भाई एक्सेलेरेशन के डायरेक्शन में कौन है, टेन न्यूटन वाला है, तो ये पॉजिटिव लेंगे, माइनस एफ के, एफ के कैसे लग रहा है, एक्सेलेरेशन इधर है, एफ के उधर है, अपोजिट डायरेक्शन में है एक्सेलेरेशन के, तो उसको क्या ले लेंगे four point eight is equals to, बोलिए ये क्या हो गया आपका F net is equals to M A, mass कितना है टू है, बोलिए एम ए, तो टू ए हो जाएगा यहाँ से, क्लियर। यहाँ से आपका इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, यहाँ से सॉल्व कर लो फाइव पॉइंट टू आ जाएगी, फाइव पॉइंट टू ये हो गया is equals to two A, acceleration आ जाएगा फाइव पॉइंट टू को डिवाइड कर दोगे टू से तो कितना आ जाएगा two point six metre per second square, ये आपका आंसर आ जाएगा। बोलिए क्लियर कि नहीं हुआ, हुआ कि नहीं हुआ, बोलिए जल्दी बेटा। अच्छा लगा क्वेश्चन, अच्छा था, मिटा दें, क्लियर हो गया, मिटा दें, चलिए अच्छा था।
तो चलिए करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। वीडियो को पॉज करिए और ये अपने लेक्चर का आखिरी क्वेश्चन है तो सारे बच्चे सॉल्व करेंगे। ध्यान से देखिए बेटा, फाइंड द फोर्स नहीं frictional force and the acceleration. 10 KG का कोई मास है, एंगल कितना दिया बेटा यहाँ पे, थीटा 37 डिग्री, म्यू दिया है आपको 0.75। यहाँ पे आपसे पूछ रहा है Friction, तो सबसे पहला काम होगा कि सारे फोर्सेस को रिप्रेजेंट करो, फिर चेक करो कि भाई मैक्सिमम Friction कितना लग सकता है, तब पता चलेगा कि भाई ये मोशन में होगा कि स्टैटिक होगा, स्टेशनरी होगा, तभी पता चलेगा कि स्टेशनरी लग रहा है Friction कि काइनेटिक Friction लग रहा है। ठीक है, तो सबसे पहला काम क्या हो जाएगा, यहाँ पे इसका ग्रेविटेशनल फोर्स कितना हो जाएगा, टेन जी, भाई एम जी लग रहा होगा ना ग्रेविटेशनल फोर्स, टेन जी, अरे मास की वैल्यू टेन है तो टेन जी हो गया। ठीक है, अच्छा इसको तोड़ लोगे, इस टेन जी को तोड़ लोगे इसके कंपोनेंट में, बोलिए एक हो जाएगा यहाँ पे टेन जी साइन थर्टी सेवन, बोलिए इस तरफ वाले को तोड़ते हैं तो क्या बोलते हैं, टेन जी साइन थर्टी सेवन, और ये वाला क्या हो जाएगा, बोलिए टेन जी कॉस थर्टी सेवन, बोलिए बेटा, और इस पर ग्रेविटेशनल फोर्स एन लग रहा होगा। क्लियर? अच्छा यहां से आप इसकी वैल्यूज निकाल लीजिए, क्या निकालोगे भाई इसकी, टेन इंटू जी, जी कितना है टेन है, into sine thirty seven, sine thirty seven की वैल्यू होती है थ्री बाय फाइव, कितनी होती है थ्री बाय फाइव होती है। यहां से इसको सॉल्व करोगे कितना आ जाएगा, ये टू, ये आ जाएगा सिक्सटी, कितना आ जाएगा बेटा सिक्सटी न्यूटन, सिक्सटी न्यूटन के फोर्स इधर लग रहा होगा। ठीक है भाई, इस पे फोर्स लग रहा होगा इधर की तरफ, तो इस मास पे भी कुछ फ्रिक्शनल फोर्स लग रहा होगा अपोज करने के लिए रिलेटिव मोशन को, समझ गए? अच्छा क्लियर कि नहीं क्लियर? यहाँ पे एन की वैल्यू कैसे निकालोगे भाई, नॉर्मल रिएक्शन फोर्स कितना होगा टेन जी, बोलिए टेन जी कॉस थर्टी सेवन हो जाएगा, बोलिए समझ गए। अब यहां से आप क्या पता करोगे भाई, पहले मैक्सिमम Friction पता कर लो कि मैक्सिमम कितना लग सकता है। अगर वो मैक्सिमम Friction इस 60 से ज्यादा हुआ, पीछे लगने वाला Friction जितना लग सकता है मैक्सिमम Friction, तो भाई रुका हुआ होगा, स्टेशनरी होगा। तो चलिए मैक्सिमम Friction निकालते हैं। एफ मैक्स कैसे निकालेंगे, ये होता है म्यू एस इंटू एन बेटा, म्यू एस कितना दिया है जीरो पॉइंट फाइव सेवन, बोलिए इंटू एन, एन कितना ten G cos thirty seven, ten G, G कितना होता है बोलिए टेन हो गया, रख दिए इसकी cos thirty seven, cos thirty seven होता है फोर बाय फाइव, कितना होता है फोर बाय फाइव। यहां से निकालेंगे तो बोलिए ये पॉइंट हटाएंगे, नीचे कितना लगाएंगे हंड्रेड लगाएंगे, ये गया थ्री जा, ये गया फोर जा, ये फोर फोर कट गया, बोलिए ये फाइव टू जा टेन, कितना आ जाएगा, अरे यहाँ भी सिक्सटी आ रहा है क्या, अरे वाह चलो नया चीज मिला, देखते हैं कुछ। सिक्सटी न्यूटन मतलब मैक्सिमम कितना फ्रिक्शनल फोर्स लग सकता है, सिक्सटी न्यूटन का पीछे की तरफ मैक्सिमम फ्रिक्शनल फोर्स लग सकता है। इसका मतलब क्या है कि ये कोई अगर मास है टेन के जी का, इस पे फ्रिक्शनल फोर्स कितना लग रहा है मैक्सिमम सिक्सटी न्यूटन का। बोलिए एफ कितना लग रहा है, सिक्सटी न्यूटन। अच्छा समझ गया। और पीछे की तरफ क्या लग रहा है, आगे की तरफ इस साइड क्या लग रहा है, बोलिए सिक्सटी न्यूटन का फोर्स लग रहा है। ये क्या बात है, समझ गए। जो आपका एक्सटर्नल फोर्स या अप्लाइड फोर्स, या ये कह लो जो इस कंपोनेंट वाला फोर्स होगा जो इसको नीचे ला रहा होगा, समझ रहे हो। यहाँ एक्सटर्नल फोर्स थोड़ी ना है, मतलब वही एक्ट कर रहा है, टेन जी साइन थर्टी सेवन ही तो आपका एक्सटर्नल फोर्स की तरह एक्ट कर रहा है ना। तो देखिए इस बार एक्सटर्नल फोर्स और मैक्सिमम Friction बराबर है, इसका मतलब क्या है, याद करिए अगर एक्सटर्नल फोर्स आपका बराबर होता था एफ मैक्स से, तो ये कौन सी कंडीशन थी, the mass is about to slide. कैसी थी, अबाउट टू स्लाइड वाली। कैसी थी, अबाउट टू स्लाइड, मतलब अभी मोशन हुआ नहीं है। अगर ये, ये नीचे लाने वाला फोर्स टेन जी साइन थर्टी सेवन की वैल्यू जो सिक्सटी आई है, हल्की सी भी इससे सिक्सटी से भी बढ़ गई तो ये नीचे आने लगेगा। अभी तो कैसा है, अबाउट टू स्लाइड होने ही वाला है जस्ट, समझ रहे हो। इस केस में, इस पल में, इस टाइम पे क्या होगा, इस मास का एक्सेलेरेशन भाई जीरो होगा। बोलिए एक्सेलेरेशन कितना होगा भाई, जीरो होगा। खुद सोचो, इधर लगने वाली फोर्स कितनी है, सिक्सटी न्यूटन, और पीछे लगने वाली फोर्स कितनी लग सकती है पीछे, वो भी सिक्सटी है। सिक्सटी सिक्सटी माइनस फिट्टूस हो गए, एक्सेलेरेशन कितना होगा, जीरो होगा। क्लियर कि नहीं बोलिए। तो यहाँ पे आपका कोई पूछे Friction कितना लग रहा है, भाई मैक्सिमम Friction लग सकता था जितना सिक्सटी न्यूटन। इसका मतलब क्या है, अभी स्टेशनरी है तो इस समय जो आपका लग रहा होगा भाई स्टैटिक Friction कह लो, कितना लग रहा होगा, एफ एस सिक्सटी ही लग रहा होगा, तभी तो बेटा स्टैटिक मोशन में है। बोलिए रुका हुआ है, सॉरी स्टैटिक मोशन कह रहे हैं, रुका हुआ है, समझ रहे हो, स्टेशनरी है मास। समझ गए कि नहीं समझ गए, क्लियर। अच्छा एक और तरीका था, हम पता कर सकते थे कि ये कौन सा Friction लग रहा है, क्या लग रहा है। देखिए ध्यान से, हो गया, पहले तो कॉपी करिए, ठीक है। एक्सेलेरेशन जीरो होगा, Friction फोर्स कितना होगा, सिक्सटी न्यूटन। बोलिए मिटा दें। अब देखिए इसका एक और तरीका था, एक और तरीका था, ध्यान से देखिएगा क्या था, आपको बताया ना, याद रहिए कि theta tan Q R is equal to mu. बोलिए बेटा टेन थर्टी सेवन, बोलिए क्यू आर, यहाँ पे म्यू कितना है, zero point five seven, zero point five seven रखिए, इसको सॉल्व करेंगे कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा थ्री बाय फोर, कितना आ जाएगा, थ्री बाय फोर आ जाएगा। बोलिए टेन किस एंगल पे थ्री बाय फोर आता है, बताया था थर्टी सेवन डिग्री पे, ठीक है। अब भैया ट्रायंगल वायंगल नहीं बनाएँगे वाला, ठीक है, हाँ। तो यहाँ से इसका मतलब क्या है, क्यू आर कितना होगा, angle of repose, angle of repose कितना हो जाएगा, थर्टी सेवन डिग्री।
और आपका थीटा एंगल ऑफ इंक्लिनेशन कितना है, 37 डिग्री, ये भी 37 डिग्री। क्लियर? इसका मतलब क्या है, ये दोनों एंगल बराबर हैं। बोलिए क्यू आर, क्यू किसके बराबर है, क्यू आर के बराबर है। इसका मतलब बॉडी रेस्ट पे है, अबाउट टू स्लाइड वाली, सॉरी रेस्ट पे तो है ही, और अबाउट टू स्लाइड वाली कंडीशन है। क्या है, अबाउट टू, बोलिए about to slide, about to slide वाली है मतलब मैक्सिमम Friction लग रहा होगा। मैक्सिमम Friction मतलब लिमिटिंग Friction, वही। क्लियर कि नहीं क्लियर? लाले दी जान, हो गया कि नहीं हो गया? कहा था ना तोड़ देंगे फोड़ देंगे numerical में। क्लियर हुए कॉन्सेप्ट कि नहीं? तो चलिए इस lecture को ख़त्म करते हैं, ठीक है। और साथ ही साथ ये Friction force का बेटा Angle of Repose पे सारे क्वेश्चन हो गए। इसके बाद आएगा ब्लॉक ऑन ब्लॉक। बता देते हैं किस टाइप के क्वेश्चन नेक्स्ट lecture में मिलेंगे, ठीक। नेक्स्ट lecture में किस टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे, जैसे एक सरफेस है, उस सरफेस के ऊपर एक ब्लॉक रखा है, और इस बार एक ब्लॉक को हम नहीं खींचेंगे, इस बार ऊपर वाले को खींचेंगे, समझ रहे हो। तो इस पे Friction force कितना लगेगा, इस मास पे कितना Friction force लगेगा, इस पे ऊपर कितना लगेगा, इधर कितना लगेगा फ्रिक्शनल फोर्स लगेगा। ऐसे बहुत से क्वेश्चंस होंगे ब्लॉक ऑन ब्लॉक वाले, ठीक है, क्योंकि भाई वहाँ जेई Neet में धुआंधार क्वेश्चन आते हैं, लगाने पड़ेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट lecture में आइएगा, प्रिपरेशन करके सारे नोट्स रिवाइज करिए। हो गया, चलिए तो वीडियो को करते हैं and. Thank you so much student, पढ़ते रहें, ऑल द वेरी बेस्ट।